नमस्ते मित्रों, हम बात करेंगे बाबा रामपाल की। हरियाणा का रहने वाला बाबा रामपाल अपने आप को कबीर साहब का उत्तराधिकारी कहता है और दावा करता है कि इस धरती पर केवल उसी के पास कबीर का असली ज्ञान है, बाकी किसी के पास नहीं है। संसार के सारे लोग भ्रमित करते हैं, केवल वही एक सच्चा मार्ग बताता है और दावा करता है कि कबीर के पंथों में भी बारह जो मत हुए हैं वह बारह के बारह झूठे हैं, मैं अकेला सच्चा हूँ, बाकी संसार में सब असत्य बताते हैं, संसार में सब गलत है, मेरा मार्ग सच्चा है, रामपाल का कहना है। और रामपाल टीवी के द्वारा रिकॉर्डिंग के माध्यम से मंत्र देता है। क्या ऐसा मुमकिन संभव है? कोई टीवी के द्वारा ज्ञान दे सकता है? क्या उन टीवी के द्वारा अगर ज्ञान दिया जाएगा तो क्या रामपाल महाराज के चले जाने के बाद उनके चेले नया मतपंथ संप्रदाय बना लेंगे? इसकी कोई गारंटी है? क्या वो मंत्र असल में काल के मंत्र है? ये सारी जानकारी हम आपको देंगे। रामपाल यह बात ठीक कहता है, वो उत्तराधिकारी तो है पर वो काल है, काल, वो काल का दूत है। लेकिन कबीर ने जो बताया उस चीज़ का वो उत्तराधिकारी बिल्कुल भी नहीं है। वो उत्तराधिकारी तो है पर वो काल का उत्तराधिकारी है, कबीर का उत्तराधिकारी नहीं है। कबीर ने अनुराग सागर में काल का भी हुलिया बताया है। एक बार मिलान करे तो खुद ब खुद पता चल जाएगा कि अगर उसमें ताकत है तो रामपाल शास्त्रार्थ करे, उनके चेले आ जाए, डिबेट कर ले, पता चल जाएगा। टीवी के माध्यम से तुम मंत्र देते हो, ये सब पाखंडी और धूर्तों की बातें हैं। तुम दिन रात कहते हो हम शास्त्रानुकूल भक्ति करते हैं, शास्त्र के अनुसार चलते हैं, शास्त्र में सौ प्रतिशत हम शास्त्र के अनुसार चलते हैं। अरे पाखंडी धूर्त लोगों, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। किस शास्त्र में लिखा है कि टीवी के माध्यम से नाम दीक्षा लेनी चाहिए? किस वेद में लिखा है? किस दर्शन में लिखा? किस उपनिषद में लिखा है? किस किन पुराणों में लिखा है? कौन से कबीर कबीरदास जी ने, किस कबीरदास जी ने किस ग्रंथ में लिखा है कि टीवी के माध्यम से दो, मोबाइल के माध्यम से दो, रिकॉर्डिंग के माध्यम से दो? ये पाखंडवादिता तुम क्यों करते हो? तुम्हें शर्म आनी चाहिए। जब उन्होंने कहीं पर भी किसी भी शास्त्र में नहीं कहा कि तुम टीवी के माध्यम से नाम दीक्षा दो, तो तुम देते हो, तुम डेढ़ होशियार हो गए हो। वास्तव में रामपाल पूर्ण परमात्मा नहीं है, अपितु पूर्ण परमात्मा है, जो पूरा भी नहीं है, पूर्ण है, पूर्ण, और उसकी बुद्धि भी पूर्ण हो गई है। रामपाल जिसकी नौकरी करता है ना, उसकी भी नहीं बजाता।
निर्वाणी जो मंत्र है उसमें एक भी अक्षर नहीं है। श्वास की जो ध्वनि है उसमें एक अक्षर वाणी से नहीं बोलना होता है, इसलिए उसको अजपा और निर्वाणी कहते हैं, जिसमें वाणी नहीं होती, निर्वाणी कहते हैं। अजपा जिसका जप नहीं किया जा सकता, ऑटोमेटिक ही जप हो जाता है। और जो वाणी से जाप करने का मंत्र है तो वो गलत सिद्ध हो जाएगा आपका। और कबीर चरित्र बोध के, कबीर चरित्र बोध जो मैं आपको प्रमाण देता हूँ उसमें देखो क्या लिखा, कितने ही साधु ऐसे भी हैं जो सत्य पुरुष की भक्ति से भटकाते हैं और काल पुरुष की भक्ति में लगा देते हैं, सो उनकी शिक्षा और बातों से पहचान लेना चाहिए। ऐसा न हो कि उनके धोखे में आ जावे। वे साधु काल पुरुष के दूत हैं, उनसे सावधान रहना। और जिस साधु में तथा जिस साधु में अपने गुरु का ज्ञान और उसकी शिक्षा देखना, उसकी मर्यादा तथा सेवा अपने गुरु के समान करना और धोखाधड़ी देने वाले साधु अपनी वार्तालाप से पहचाने जाते हैं। जब कबीर जी ने और कबीर की संत परंपरा ने कह दिया कि निर्वाणी मंत्र है, यानी कि जो वाणी से बोला नहीं जाता, श्वास प्रश्वास के द्वारा वो मंत्र मान्य हो जाता है, तो तुम कहीं का भक्त दे, कहीं का मंत्र देते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? सत्य पुरुष की भक्ति के अतिरिक्त और समस्त भक्तियां जाल और बंधन में डालने वाली हैं। और ये रामपाल सत्य पुरुष की भक्ति नहीं बता रहा है। जब कबीर दास जी की वंश परंपरा ने बता दिया है कि श्वास प्रश्वास जो सो हम श्वास प्रश्वास के माध्यम से ऑटोमेटिकली निकल जाता है, वो अनिर्वाण मतलब निर्वाणी मंत्र है जिसमें वाणी नहीं है और अजपा है, जपना नहीं पड़ता, ऑटोमेटिक ही जप लिया जाता है। तो तुम काहे का मंत्र बताते हो? तुम्हें शर्म आनी चाहिए पाखंडियों। आगे देखो, गरीबदास जी का वचन सुनाता हूँ। श्वास जो खाली जात है तीन लोक का मोल, जो खाली श्वास जाती हैं उसका तीन लोक का मोल। श्वास उस श्वास में नाम जपो और व्यर्था श्वास मत खोई, न जाने इस श्वास को आवन हो के न होय। श्वास की कर सुमरणी अजपा को कर जाप, अजपा अजपा जो जपा नहीं जाता उसका कर जाप, यानी कि श्वास से हम जो श्वास लेते हैं उसमें सो की आवाज आती है और फिर छोड़ते हैं तो हम की आवाज आती है। ये श्वास पर श्वास को अजपा मंत्र जब कह दिया इन्होंने, तो तुम डेढ़ होशियार हो गए हो जो सतनाम मंत्र देते हो और बाद के मंत्र देते हो, तुम्हारा मंत्र पाखंड है। आगे श्वास श्वासा की कर सुमरणी अजपा को कर जाप, परम तत्व को ध्यान दरी सोहम आपे आप। सोहम आपे आप हो रहा है, सोहम अपने आप हो रहा है। ये गरीबदास जी के वचन है पाखंडियों।
माला है निज श्वास की फेरेंगे कोई दास, चौरासी भर में नहीं रे कटे कर्म की फांस। काया मध्य श्वास है रे श्वास मध्य सार, सार शब्द विचार के साहब करो सुधार। सोहम जाप ए जपा है बिन रसना के धुन, गरीबदास जी का वचन। अरे पाखंडियों, सोहम जाप ए जपा है बिन रसना के, यानी कि बिना जीभ के वो अपने आप धुन हो जाता है, उसकी ध्वनि निकल जाती है। तुम सोहम को छोड़ करके सतनाम दीक्षा दे रहे हो और दूसरी दीक्षा दे रहे हो, ये तुम्हारी पाखंडता है। तुम्हारा जो दीक्षा का मंत्र है वही झूठा है। तुम काल के जाल में फंस गए हो। निकलना चाहते हो तो वेदों की ओर बढ़ो, जिसको कबीर दास जी ने कहा है, ज्यों तिल माही तेल है रे चकमक ज्यों आगे, तेरा साईं तुझ में है रे जाग सके तो जाग। अब जाग जाओ रामपाल के चेलो, काल घुस गया है और यही रामपाल काल है जो गरीबदास जी के विरोध में चल रहा है और कबीरदास जी के विरोध में चल रहा है। पाखंडियों समझ जाओ, समझ जाओ, पाखंड मत फैलाओ, सत्य की ओर बढ़ो। आपका अपना यूट्यूब चैनल है। धन्यवाद।